Hello friends, कैसे हैं आप सभी लोग? I hope आप सभी लोग ठीक होंगे। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं आपके असाइनमेंट सबमिशन की Last Date के बारे में। बहुत सारे स्टूडेंट्स का कहना है कि हमारे जो असाइनमेंट सबमिशन की Last Date है उसके Extend होने का Notice अभी तक रिलीज़ क्यों नहीं किया गया है, क्योंकि मैंने अपनी लास्ट वीडियो में बताया था कि एक अप्रैल को आपके असाइनमेंट सबमिशन की जो Last Date है वो Extend कर दी जाएगी, पर ये तक रिलीज़ तो एक अप्रैल को आपके असाइनमेंट सबमिशन की जो Last Date है वो अभी तक Extend नहीं की गई है। तो ऐसा क्यों है? तो दोस्तों, जैसा कि आप जानते हैं कि IGNOU का जो कोई भी Notice है वो IGNOU मैदानगढ़ी हेडक्वार्टर की तरफ से रिलीज़ किया जाता है और IGNOU का जो मैदानगढ़ी हेडक्वार्टर है वो सैटरडे संडे ऑफ रहता है और IGNOU के जो रीजनल सेंटर है वो भी सैटरडे संडे क्लोज रहते हैं। तो ऐसे में आपका पहला कारण तो यही है कि आपका जो हेडक्वार्टर है या तो आपका जो मैदानगढ़ी हेडक्वार्टर है वो बंद है, इसके कारण आपका जो Notice है वो रिलीज़ नहीं किया गया। पहला कारण तो ये है। दूसरा कारण ये है कि आपका जो Notice है वो लगभग दो तीन दिन बाद रिलीज़ किया जाता है, इस वजह से भी आपका Notice रिलीज़ नहीं किया गया अभी, क्योंकि जब भी आपकी Last Date एंड होती है, अगर हम पहले सेशन की बात करें कभी, तो जब भी ऐसा ही हुआ है कि आपकी जो Last Date है वो तुरंत Extend नहीं की गई है, लगभग दो तीन दिन बाद Extend की जाती है। तो आपका ये जो Notice है वो आज एक तारीख को और दो तारीख को रिलीज़ नहीं किया जाएगा सैटरडे संडे होने की वजह से, क्योंकि सैटरडे संडे क्लोज रहता है आपका रीजनल सेंटर भी, और आपका जो IGNOU मैदानगढ़ी हेडक्वार्टर है वो भी सैटरडे संडे क्लोज रहता है। तो ये जो Notice है आपके असाइनमेंट सबमिशन का, ये आपका तीन अप्रैल मंडे के दिन रिलीज़ किया जाएगा। आपका तीन अप्रैल मंडे के दिन मॉर्निंग में या इवनिंग में, मॉर्निंग में या इवनिंग में ये Notice रिलीज़ कर दिया जाएगा कि आपके असाइनमेंट सबमिशन की जो Last Date है उसे तीस अप्रैल तक बढ़ा दिया गया है। और मैं आपको बता दूं, अगर तीन अप्रैल को आपका Notice नहीं आता है तो आपको घबराने की आवश्यकता नहीं है, क्योंकि तीन अप्रैल को आपका जो थर्टी सिक्स्थ कॉन्वोकेशन होना है, तो जिसमें जिन भी स्टूडेंट्स की डिग्री कंप्लीट हो गई है तो आपको डिग्री दी जाएंगी। जिन भी स्टूडेंट्स ने जून दो हज़ार बाईस के एग्जाम में अपनी डिग्री कंप्लीट की है तो तीन अप्रैल के दिन कॉन्वोकेशन होना है। तो इस वजह से भी अगर Notice अगर नहीं आता है, कुछ चांसेस यही हैं कि अगर आपका तीन अप्रैल को Notice नहीं आता है तो वो कारण होगा कि कॉन्वोकेशन की वजह से Notice नहीं आया है, पर ज़्यादातर चांसेस यही हैं कि तीन अप्रैल तक आपका Notice जो है वो रिलीज़ कर दिया जाएगा। पर Notice जो है आपका वो हंड्रेड परसेंट रिलीज़ किया जाएगा, चाहे वो तीन तारीख को आए चाहे वो चार तारीख को आए, पर Notice आपका हंड्रेड परसेंट आएगा। और आपके जो असाइनमेंट सबमिशन की Last Date है वो भी हंड्रेड परसेंट तीस अप्रैल तक Extend की जाएगी। आपको अभी अप्रैल, पूरा अप्रैल मौका दिया जाएगा असाइनमेंट सबमिशन का, इसके बाद मई तक भी आपको असाइनमेंट सबमिट करने का मौका दिया जाएगा। इसलिए जो भी स्टूडेंट्स नए हों या पुराने हों, अगर आप असाइनमेंट सबमिट करने जा रहे हैं और सबमिट करने जा रहे हैं और आप ये सोच रहे हैं कि असाइनमेंट की Last Date Extend नहीं होगी, तो आपके असाइनमेंट सबमिशन की जो Last Date है तो आपकी Last Date को तीस अप्रैल तक, यानी कि अभी तीस अप्रैल, इसके बाद इसे आगे भी Extend किया जाएगा। आप आराम से अपने असाइनमेंट बना सकते हैं। तो दोस्तों, वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें, अपने दोस्तों में ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और Channel को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। धन्यवाद।